Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं एक और pick a card reading लेके आई हूँ, लेकिन ये सिंगल्स के लिए रीडिंग लेके आई हूँ। क्या कोई न्यू लव आपकी लाइफ में आने वाला है या नहीं, या आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, या पास्ट में क्या हुआ था, जो भी इंफॉर्मेशन आपके लिए आना चाहती है वो मैंने कार्ड्स लिए हैं specially for your love life, जो भी लोग सिंगल हैं उनके लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। आप जल्दी से अपना अपना पाइल जो है चूज कर लीजिए। This is pile number one, this is pile number two. तो आप कोई भी एक चूज कर सकते हैं। हम स्टार्ट करेंगे ब्लू वन से, राइट। अगर आपने स्केच पेन ये वाला ब्लू चूज किया है तो देखते हैं आपके लिए क्या कार्ड्स निकल के आए हैं। हमारे पास है five of pentacles, nine of pentacles, knight of swords, strength card, emperor card, knight of wands, three of pentacles and the justice card. चलिए अब देखते हैं आपकी तरफ अगर कोई न्यू इंसान आ रहा है या नहीं। तो सबसे पहले तो मैं आपको स्ट्रांगली बताना चाहूंगी कि पास्ट में आपकी जो पास्ट इंफॉर्मेशन मुझे आपके कार्ड से मिल रही है वो ये है कि आपको कोई इग्नोर करके आपकी लाइफ से चला गया था। आप जो है लेफ्ट फील कर रहे थे, सैड फील कर रहे थे। फाइव ऑफ पेंटिकल मतलब किसी ने आपका साथ छोड़ दिया था या किसी ने गलत किया है आपके साथ, ठीक है। लव लाइफ में जो है आपको इक्वल मैच पास्ट में नहीं मिला है, कोई इंसान आपको छोड़ के गया है जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा you know ignored feel कर रहे थे किसी के द्वारा। वो वाले यहाँ पास्ट एनर्जी मुझे देखने को मिल रही है। बट गुड थिंग मुझे साथ ही साथ ये भी दिख रही है कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है, आप करेजियस टाइप के हैं, आपने अपने अंदर काफ़ी चेंजेस लेकर आए हैं, आपने इस नेगेटिविटी को अपने ऊपर हावी ना होने देकर अपनी सिंगल पावर को एम्ब्रेस किया है, अपनी स्ट्रेंथ को वापस पाया है किसी ना किसी तरीके में। अगर कोई इंसान आपको दुख देकर, चीट करके या फिर किसी भी तरीके से अगर आपको इग्नोर मार के पास में भाग गया था, आपसे रन कर गया था, आपने उस चीज़ को अपने पे हावी नहीं होने दिया। आप बहुत ही you know मेरे व्यूअर्स जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज किया है, आप बहुत ब्रेव हैं, आपके अंदर बहुत स्ट्रेंथ है, या फिर एक ट्रांसफॉर्मेशनल फेज से आप डेफिनेटली गुजरे हैं, लेकिन अब जो आपकी स्ट्रेंथ है वो आ, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो आपके अंदर झलकता है। आप अपनी टेक केयर अच्छे से करना जानते हैं, आपने अपनी वाइब्रेशन को रेज किया है, अपना कॉन्फिडेंस वापस पाया है। May be in the past आप कहीं ना कहीं डोल गए होंगे, लेकिन करंटली जो आपकी एनर्जी और वाइब्स मुझे आ रही हैं बहुत पॉजिटिव आ रही हैं। आप इस नेगेटिविटी को कहीं दूर छोड़ के आ चुके हैं, काफ़ी आगे निकल आए हैं।
और डेफिनेटली मुझे यहाँ लग रहा है कि जस्टिस आपको मिलने वाला है आपकी लाइफ में। अगर किसी ने आपको चीट किया था, now is the time for the justice, right? तो आपकी लाइफ में कुछ अच्छा आ रहा है, आप कुछ अच्छा मैनिफेस्ट कर रहे हैं और यहाँ पे आप जो है पूरी कॉन्फिडेंट वाली फीलिंग में हैं, अपना टेक केयर खुद कर सकते हैं, अपने मनी एरिया को खुद जो है हैंडल करते हैं। एक इंडिविजुअल पावर जो है आपने अपने अंदर की अम्ब्रेस की है, आपने पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट किया है। आप काफ़ी स्पीड के साथ जो है आगे बढ़ रही हैं अपनी लाइफ फुल ऑन कॉन्फिडेंस के साथ। बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है, करेज है, ब्रेव हैं आप, आप अपने लिए स्टैंड लेते हैं वो वाली। अब वो उस लेवल को आपने अचीव कर लिया है जब आपको अपनी सेल्फ वर्थ का एहसास है। और कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ जो एम्परर है वो आपकी लाइफ में आता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि आपने जो है अपने ऊपर काफ़ी काम किया है, आप अपनी सेल्फ वर्थ को समझ गए हैं, अपनी वैल्यू को जान गए हैं, अपने आप से प्यार करते हैं, अपना ख्याल रखते हैं, अपने आप को पैम्पर करते हैं। Because of that, because justice आपकी तरफ आ रहा है, क्योंकि आप पॉजिटिव हैं इसलिए जस्टिस को अट्रैक्ट कर पा रहे हैं अपनी लाइफ में। और मुझे लग रहा है काफ़ी जल्दी आपकी तरफ कोई कम्युनिकेशन आता हुआ भी नजर आ रहा है। और ये भी काफ़ी दोनों ही फास्ट मूविंग एनर्जी है, बहुत फास्ट आप एक जो लवर हैं या शूटर्स जो हैं वो आप अट्रैक्ट कर रहे हैं अपनी लाइफ में, because of your independent personality, because you are brave, because you are like आपके अंदर इतनी स्ट्रेंथ है, आप इतने कॉन्फिडेंट है, इतना सेल्फ लव है आपके अंदर कि आप काफ़ी शूटर्स जो हैं इस वक्त अट्रैक्ट कर रहे हैं अपनी लाइफ में। और वो जो शूटर्स हैं वो काफ़ी फास्ट जो है, यहाँ फास्ट एनर्जी आपकी तरफ बढ़ती हुई मुझे नज़र आ रही है। और मुझे कुछ लोगों के लिए यहाँ ऐसा भी लग रहा है कि जो इंसान आपको पास्ट में इग्नोर मार के भागा था वो भी आपके पास बहुत जल्दी जो है वापस आने वाला है। और थ्री ऑफ पेंटिकल यहाँ मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे आगे जाकर काफ़ी स्टेबिलिटी को जो आप अचीव करने वाले हैं, मतलब कि लोग आपकी प्रशंसा करेंगे। आपने जो अपने अंदर ट्रांसफॉर्मेशन लेके आया है, आपने जो अपने अंदर पॉजिटिविटी लेकर आए हैं, उसकी लोग जो हैं काफ़ी प्रशंसा करेंगे। अगर आप अभी भी इस नेगेटिव जोन में हैं तो आपके अंदर इतनी स्ट्रेंथ है कि आप अपनी सेल्फ जो लव कर सकें और अपने आप अपनी वैल्यू को समझ सकें, और आप भी ये जस्टिस जो है अट्रैक्ट कर सकते हैं। जो मेरे व्यूअर्स अभी भी इस नेगेटिव एनर्जी में हैं, जिनका भी रिसेंट में उन्हें कोई छोड़ के गया है, अभी भी नेगेटिविटी में है, तो उनको अपनी स्ट्रेंथ को पहचानना है यहाँ पे। ये सिर्फ उनके लिए है जो लोग अभी भी इस नेगेटिविटी में हैं, क्योंकि जब आप अपनी स्ट्रेंथ को पहचानेंगे, अपने सेल्फ लव करेंगे, ऑटोमेटिकली जस्टिस होगा और शूटर्स अट्रैक्ट होंगे और पास्ट पर्सन भी भागता हुआ आएगा। आपकी जो है काफ़ी प्रशंसा होगी, एक स्टेबिलिटी आएगी आपकी लाइफ में। और एक एम्परर टाइप जो रियल पर्सन होगा, मतलब जो एम्परर जिसकी भी हाई वाइब्रेशन होगी, जो आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट मैच होगा, जो काफ़ी सही पर्सन होगा। पास्ट पर्सन में भी आपके लिए उतना सही नहीं था, लेकिन अब जो न्यू पर्सन आप अट्रैक्ट कर रहे हैं वो एम्परर लेवल का कर रहे हैं, क्योंकि आप खुद एम्परर्स की एनर्जी में आने वाले हैं। नो मैटर आप लड़का हैं, लड़की हैं, आप अपनी वाइब्रेशन हाई कर रहे हैं तो आपको आपका पार्टनर भी हाई वाइब्रेशन का ही मिलेगा, जो नया आप अट्रैक्ट कर रहे हैं। और मुझे ये लग रहा है एक नहीं, काफ़ी शूटर्स, कुछ लोगों के पास काफ़ी ऑफर्स आ सकते हैं यहाँ पे और काफ़ी फास्ट आते हुए मुझे नजर आ रहे हैं इन फ्यूचर, राइट। तो ये आपकी रीडिंग थी। कुछ लोग तो ऑलरेडी अपनी सेल्फ वर्थ को जान चुके हैं, आगे बढ़ चुके हैं और because of that भगवान आपको जस्टिस देना चाहता है। काफी शूटर्स आपकी तरफ आ रहे हैं। यही जो मैसेज है, जो एनर्जी है, वो मुझे मिल रही है पाइल नंबर वन वालों के लिए। चलिए आपके लिए एडवाइस देख लेते हैं क्या आई है। गूस, इनर नोइंग, आपको कहीं ना कहीं अपना you know आपको गट फीलिंग बता रही है कि कोई ना कोई आपके लिए है और वो आपकी तरफ आ रहा है। आप इतना कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं। चलिए रीड कर लेते हैं आपकी advice. You are a brave traveller, see again brave. आपके अंदर बहुत हिम्मत है, आप हारने वालों में से नहीं हैं, आप तो सिचुएशन को टर्न अराउंड करने वालों में से हैं। आपके अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ जो है वो छुपी हुई है, आपको उसे जस्ट तराशना है। और कुछ लोग तो मुझे दिख रहा है कि काफ़ी अपने ऊपर काम कर चुके हैं। Your soul knows the way, आपकी जो अंदर की अंदर आत्मा है, जो सोल है, वो जानती है कि रास्ता क्या है। Be confident, you achieve your destination. आपको सिर्फ कॉन्फिडेंस को वापस लेकर आना है। आपको पता है आपकी डेस्टिनेशन कहाँ है। Loyal friends always with you, जो आपके लॉयल फ्रेंड्स हैं ना फ्रेंड्स, वो हमेशा आपके साथ हैं। Don't worry, you are blessed and let yourself fly. अपने आप को बिना किसी वरीज के जो है फ्लाई करने दें, उड़ने दें अपने आप को कॉन्फिडेंस के साथ। जो भी टेंशन है उसे पीछे छोड़ दीजिए। यही आपके लिए एडवाइस निकल के आई है for my beautiful pile number one. ये आपकी छोटी सी रीडिंग थी फ्रेंड्स, कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बता के जाइएगा। चलिए अब हम मूव ऑन करते हैं पाइल नंबर टू की तरफ, जिन्होंने ग्रीन कलर का स्केच पेन जो है चूज किया है। एडवाइस हम लास्ट में लेंगे, पहले हम टैरो की रीडिंग लेंगे। तो पहला ही कार्ड आपके पास ब्यूटीफुल सा आया है, ace of pentacle, three of swords, six, sorry seven of cups, six of pentacles, moon card, two of pentacles and the wheel of fortune. Okay, तो पाइल नंबर टू वालों के लिए मुझे लग रहा है कि पास्ट में काफ़ी हार्ट ब्रेक से जो है गुजरे हैं और कुछ लोग तो अभी तक जो है दुख में चल रहे हैं या किसी तरीके की अपने इमोशन से उभर नहीं पाए हैं। बहुत ज़्यादा मेहनत लग रही है उन्हें सिचुएशन को बैलेंस करने में, इमोशंस को बैलेंस करने में। ये रीडिंग जो पाइल नंबर टू है ना, बिल्कुल ऑपोजिट है पाइल नंबर वन के। पाइल नंबर वन की अगर आप रीडिंग सुनेंगे तो वो जो सोल्स थी काफ़ी ब्रेव थी, लेकिन जो पाइल नंबर टू है बहुत वीक फील कर रहे हैं करंटली, बहुत हैवी एनर्जी है। मैं एकदम से हाई एनर्जी में थी पाइल नंबर वन के लिए, लेकिन जैसे ही पाइल नंबर टू के मैंने कार्ड सारे निकाले हैं, मेरा हार्ट जो है वो काफ़ी हैवी हो गया है फ्रेंड्स। इसका मतलब आप इस वक्त बहुत ज़्यादा बर्डन फील कर रहे हैं अपनी इमोशंस वाइज अपने सोल के ऊपर, अपने हार्ट के ऊपर आपका जो हार्ट है पूरा हैवी फील कर रहा है। आप बहुत ज़्यादा अपने इमोशंस को संभाल नहीं पा रहे हैं, आप ट्राई कर रहे हैं अपने इमोशंस को हैंडल करने की यहाँ पे। और काफ़ी आप because of third, कुछ लोगों के लिए थर्ड पार्टी सिचुएशन थी, कुछ लोगों के लिए कोई रीज़न था, कुछ लोगों के लिए कुछ और रीज़न हो सकता है, लेकिन आप बहुत ज़्यादा दुख और पेन से गुजरे हैं और मुझे लगता है कि अभी तक आपकी जो हीलिंग है वो प्रॉपर तरीके से कंप्लीट नहीं हुई है। कुछ लोग ऑलरेडी अगर हीलिंग कर भी चुके हैं पर फिर भी कभी-कभी ऐसा मोमेंट आपकी लाइफ में अभी भी आ जाता है। कुछ लोग तो बिल्कुल ही you know low vibration में है, बहुत ज़्यादा इमोशनली सैड चल रहे हैं अभी तक। और कुछ लोग जो उभर भी चुके हैं ना, उनका भी कोई सॉन्ग सुन लेते हैं या पुरानी कोई याद आ गई तो फिर से वो उस लेवल का लो वाइब्रेशन फिर से फील कर जाते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है बहुत हैवी हार्ट जो है मुझे ये बोलते हुए फील हो रहा है। आपकी एनर्जी बहुत नेगेटिव है, आपको क्लिनजिंग, सॉरी फ्रेंड्स मैं आपको बुरा नहीं कर रही हूँ, पर आप नेगेटिविटी काफ़ी आपके अराउंड मुझे महसूस हो रही है, इसलिए मैं आपको कहना चाहती हूँ कि आप कृपया करके थोड़ी धूप अगरबत्ती अपने आसपास जलाएं, क्लिनजिंग करें, घर के जहाँ पे आप बैठते हैं वहाँ की क्लिनजिंग करें, डेली बेसिस पे करें, जैसे आप रोज़ नहाते हैं वैसे रोज़ क्लिनजिंग करें। आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आपकी सोल को अपलिफ्टमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, मुझे यहाँ देखने को मिल रही है। आप प्लीज़ जो है ब्लैक टर्मलिन डालें नेगेटिव फोर्सेस से बचने के लिए, नेगेटिव इमोशंस को बैलेंस करने के लिए। मैंने इनर वर्क पे जो वीडियो बनाई है जाके प्लीज़ प्लीज़ चेकआउट कीजिए। मैं इसलिए नहीं कह रही कि उससे मेरा बेनिफिट है कोई, मैं इसलिए कह रही हूँ कि आप इस नेगेटिविटी से निकल जाएं, चाहे कैसे भी निकल जाएं, सिर्फ आपके पॉइंट ऑफ व्यू के लिए मैं आपके लिए सजेशन कर रही हूँ। तो आप वो जाके देखें, उसमें मैंने कुछ एक दो मंत्र बताए हैं जिससे आपके इमोशंस लेवल जो आप इतना डीप हर्ट फील कर रहे हैं थोड़ा हेल्प हो जाएगी आपकी। आप थोड़ा जाके इनर वर्क वाली एक वीडियो है वो चेकआउट करें मेरे चैनल पे, ठीक है। और या आप ब्लैक टर्मिनेट डालें नेगेटिव फोर्सेस के लिए। और आप अगर आ, मुझे लग रहा है कुछ लोगों के दिमाग में काफ़ी सुसाइडल थॉट्स आते हैं जिन्होंने भी ये सेकंड पाइल चूज़ किया है। फ्रेंड्स ये जो है जनरल रीडिंग है, हो सकता है कोई एक एक व्यूअर ही हो मेरा जिसकी इतनी बुरी हालत हो, तो जो आपके साथ रेजोनेट होता है आप वो ले लीजिए, जो नहीं होता उसे छोड़ दीजिए, ठीक है। तो यहाँ आपको अपने इमोशंस को बैलेंस करने की ज़रूरत है, वो मुझे बहुत ज़्यादा दिख रहा है। और दूसरी बात, यहाँ पे अनबैलेंस की सिचुएशन यहाँ पे दो बार दिख रही है। देखिए आपको बैलेंस आप करना चाहते हैं अपने इमोशंस को, अपने फाइनेंशियल सिचुएशन को, बट मुझे लग रहा है कि आप कभी तो कर जाते हैं और कभी मतलब काफ़ी लो भी फील करते हैं। अभी तक आप प्रॉपरली हील नहीं हुए हैं, यही मैसेज जो है निकल निकल के आ रहा है। आपको बहुत ज़्यादा सोचते बहुत हैं, कभी ये कभी वो, ठीक है। बहुत ज़्यादा आपका माइंड जो है वो स्कैटर्ड रहता है, इमोशंस उथल पुथल मची हुई है।
हार्ट ब्रेक हो रखा है यहाँ पे। लेकिन गुड न्यूज़ के लिए मैं आपको बता दूँ कि एक न्यू बिगिनिंग और एक स्टेबल बिगिनिंग आप लोगों की लाइफ में इन फ्यूचर आएगी, लेकिन वो राइट टाइमिंग पे आएगी क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्च्यून यहाँ पे है। मतलब आप, आपका फ्यूचर में अगर आपको बताऊँ तो आप एक बिल्कुल न्यू बिगिनिंग करेंगे अपनी लाइफ में, जहाँ पे आपको पेंटिकल्स की सिक्योरिटी भी होगी और लव लाइफ की सिक्योरिटी भी होगी। लेकिन ये डिवाइन टाइमिंग पे आपके पास आएगा, बट उससे पहले आपको इनर वर्क करने की ज़रूरत है इस सिचुएशन से ओवरकम करने के लिए। देखिए ये दो कार्ड जो इधर आए हैं ये दिखा रहे हैं कि आपको बैलेंस बनाना है अपना इमोशनल वाइज, और जो मनी एरिया है उसमें भी आपको बैलेंस मेंटेन करके चलना है, ठीक है। और बाकी ये तीन कार्ड आपकी पास्ट सिचुएशन, या तो कुछ लोग अभी भी इससे गुजर रहे हैं या पास्ट सिचुएशन थी जब आपने बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रेक फील किया है और इमोशंस ने आपको तंग किया है और आपका माइंड जो है कहीं एक जगह टिकता ही नहीं है। मतलब इतने ख्यालात आते हैं या तो ओल्ड पर्सन के और what ever, या कुछ नए ख्यालात आते हैं कि बस आप गोल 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 you know काफ़ी थिंकिंग करते हैं, माइंड आपका स्कैटर रहता है, वो चीज़ मुझे दिख रही है। बट मैं आपका फ्यूचर बताऊं तो यहाँ पे अच्छी चीज़ें आएंगी, अट्रैक्ट करेंगे आप, लेकिन आप थोड़ा इनर वर्क करिए, ठीक है। और अगर आप कुछ लोगों को जिनको सुसाइडल थॉट्स आते हैं, प्लीज़ आप रोज़ क्वार्ट्स जो हैं वो वियर करें, उससे सेल्फ लव आएगा आपकी लाइफ में, ठीक है। आप खुद से प्यार करना सीखेंगे। तो एडवाइस पढ़ लेते हैं जल्दी से आपके लिए। Elephant, greatness, love is your strength, leadership is your path. तो देखिए यहाँ पे जो प्यार है वो आपकी स्ट्रेंथ था, ठीक है ना, लेकिन जब उसमें धोखा मिला तो आप टूट गए। लेकिन आपके अंदर ये, आपको ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि प्यार कहीं बाहर नहीं होता, प्यार आपके अंदर होता है। वो दूसरे इंसान की प्रॉब्लम है कि वो उसे समझ नहीं सका और आप ये कहते हो कि मेरी भावनाओं को दूसरे ने नहीं समझा। आपकी जो फीलिंग्स है, प्यार आपके विद इन होता है, आपके अंदर होता है, वो आपके अंदर वो एक फीलिंग होती है जिसे आप महसूस करते हैं, आउटर साइड से उसका कोई लेना देना नहीं होता है। वो बहुत डीप बातें हैं, खैर आपको समझ आएंगी नहीं आएंगी I don't know. चलिए मैं आपको शॉर्टकट में ही आपको बस बताती हूँ क्योंकि फिर मुझे उसे समझाने के लिए बहुत टाइम लग जाएगा। Love is your strength, leadership is your path. तो आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज काफ़ी हैं। Your wisdom inspire everyone you meet. आपके अंदर विजडम मतलब आप भी इंट्यूशनल हो सकते हैं, आप भी साइकिक हो सकते हैं, आपके अंदर वो पावर है। हो गया कि एक बार आपका दिल टूटा तो आप नेगेटिव जोन में काफ़ी चले जाते हैं, क्योंकि जो ज़्यादा इमोशनल होते हैं वही साइकिक जो उनके अंदर क्वालिटीज़ होती हैं काफ़ी होती हैं, लेकिन आपके अंदर स्ट्रेंथ भी बहुत होती है। हालांकि इमोशंस की वजह से आप कई बार जो है लाइफ में धोखा खा जाते हैं, बट it's okay. But आपके अंदर बहुत ज़्यादा अच्छी इनर विजडम है, आप अपनी उस अंदर की शक्ति को पहचानिए और उस पर काम कीजिए, अपनी इंट्यूशन के साथ ट्यून इन रहिए, आपको सही गाइडेंस आपकी अंदर की गट फीलिंग्स देंगी।
You can overcome any problem आपके अंदर वो स्ट्रेंथ है कि आप कोई भी प्रॉब्लम को ओवरकम कर जाएँ। You will naturally and easily achieve success आपके अंदर you know जो लोगों इमोशंस इमोशनल होते हैं ना फ्रेंड्स उनके अंदर इतनी अच्छी पावर होती है ना मैनिफेस्टेशन करने की, वो कुछ भी नेगेटिव सिचुएशन को पॉजिटिव सिचुएशन में टर्न अराउंड कर देते हैं। बट उनका पंगा ये होता है कि वो एक्स्ट्रा इमोशंस की वजह से जब वो नेगेटिविटी में जाते हैं तो वो भी डीपर लेवल की नेगेटिविटी होती है और जब वो हाई लेवल में जाते हैं तो वो भी हाई लेवल की जो होती है मैनिफेस्टेशन कर जाते हैं अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट कर जाते हैं। तो इसके बेनिफिट भी हैं और इमोशनल होने के थोड़े नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं। तो आपको बस अपने आप को संभालना है इस मुश्किल के दौर में जो लोग अभी भी उसमें चल रहे हैं, वरना आपका आने वाला फ्यूचर बहुत ब्राइट है। आप एक स्टेबिलिटी और सिक्योर जो लाइफ है अट्रैक्ट करेंगे। और बॉटम ऑफ़ द डेक जब मैंने आपके कार्ड शफल किए तो यहाँ पे सिक्स ऑफ़ कप्स भी आया है, जो कि दिखाता है कि हो सकता है एक नया soulmate past life soulmate in future आपकी लाइफ में आएगा, ठीक है? जो आपके लिए राइट वन होगा। चलिए, ये छोटी सी रीडिंग थी, कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Okay friends bye bye.